तो hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे wipro Ltd के बारे में। सो गाइस, wipro Ltd के बारे में अगर देखा जाए तो कुछ लेवल्स ऐसे हैं जो आपको ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना गाइस इस वीडियो को। यहाँ पर कुछ लेवल्स ऐसे बताने वाला हूँ जो आपको काफ़ी हेल्प होने वाले हैं। तो मंडे के लेवल्स बताऊंगा और बड़ा ब्रेकआउट मिला है तो बिल्कुल आप चिंता मत करना, स्टॉक बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो गाइस यहाँ पर wipro Ltd में देखा जाए तो काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें होने वाली जो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। और गाइस बढ़त कहाँ तक रहेंगी ये बात आपको ध्यान में रखना है, नहीं तो स्टॉक में आप फंस जाओगे, क्योंकि स्टॉक में लेवल्स आपको ध्यान में रख सकता पड़ता है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो मैंने प्रीवियस वीडियो ऑलरेडी डाला था wipro के ऊपर और मैंने वहाँ पर क्लियरली बताया था कि wipro में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है और बड़ा मोमेंटम आया भी। और गाइस यहाँ पर कई अगर देखे जाए कई स्टॉक्स में गिरावट भी है और यहाँ पर wipro ने अभी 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 कार, यहाँ पर जो क्लाउड कार्स है उनके इसमें इन्होंने कदम रखा है और उसके बारे में मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड करके रखा है, वहाँ जाके आप देख सकते हो। बट आज हम बात करेंगे इसके लेवल्स के बारे में। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करो उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं wipro के ऊपर। तो गाइस बात कर रहे हैं wipro लिमिटेड के बारे में। wipro लिमिटेड किस पर्टिकुलर लेवल पे काम कर रहा है, किस लेवल पे इसने क्लोजिंग दी है, तो वो हम देख लेते हैं। तो क्लोजिंग की अगर बात करूँ पाँच सौ तिहत्तर रुपये पैंतीस पाँच सौ तिहत्तर रुपये पचपन पैसे पे स्टॉक ने दी है यहाँ पर क्लोजिंग, बिल्कुल क्लोजिंग दे दी है। चार रुपये तक स्टॉक में ऊपर की ओर मोमेंटम है, ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी परसेंट के हिसाब से स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो गाइस कंटिन्यू क्या है, बढ़त ऐसी ही रहने वाली है, तो इसके लिए हमें लेवल्स को देखना पड़ेगा। तो मंडे लेवल्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें समझनी होगी। तो गाइस यहाँ पर एक्चुअल में हुआ क्या था, यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस यहाँ पर भी मैंने कुछ लेवल्स आपके लिए बताए थे और यहाँ पर मैंने क्लियरली बोला था कि अगर मार्केट गैप डाउन होता है तो गिरावट इसमें भी गैप डाउन ही होगा, गैप अप होता है तो गैप अप होगा। वही बिल्कुल वही हुआ, नीचे की ओर स्टॉक आ गया और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में गैप डाउन आके जो रिकवरी इसने की है ना, काफ़ी तगड़ी, काफ़ी फास्ट रिकवरी की थी गाइस। और वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर इसने एक बॉक्स पैटर्न बनाया था, इसी के अंदर एक कंसोलिडेट किया और सीधा लगाया हाई, और वही अगर देखा जाए तो कंसोलिडेट करके स्टॉक आया है नीचे की ओर। तो यहाँ पर एक चीज़ हम क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं कुछ इस तरीके की ट्रेड लाइन्स अगर बना दूँ और यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो एक बड़ी यहाँ पर बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। और बड़ी बढ़त भी मैं इसलिए बोल रहा हूँ तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सपोर्ट स्टॉक ले रहा है गाइस, कहीं ना कहीं एक सपोर्ट स्टॉक ले रहा है। इस बॉक्स को अगर इसने ब्रेक किया है तो ये रिटेस्ट करके ऊपर की ओर जाएगा। तो मैं मंडे के लिए स्टॉक में बुलिश हूँ, बट यहाँ पर शर्त ये है कि मार्केट भी यहाँ पर प्लस में खुलना चाहिए गाइस, मार्केट पॉजिटिव खुलना चाहिए। बट यहाँ पर मैं तो प्लस में बिल्कुल पॉजिटिव हूँ क्योंकि स्टॉक कंसोलिडेट कर चुका है और यहाँ से बिल्कुल स्टॉक में यहाँ पर बढ़त आने वाली है। पाँच सौ अस्सी रुपये का टारगेट भी अगर आप रखोगे वो भी इसमें कम रहेगा।
पाँच सौ अस्सी रुपये का टारगेट भी अगर आप रखते हो तो वो भी कम है। क्यों कम है मैं बताता हूँ। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर एक चीज़ अगर मैं आपको क्लियर करूँ तो यहाँ पर फोर आवर टाइम फ्रेम पर मैं एक चीज़ आपको यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे स्टॉक अगर देखा जाए तो अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में नजर आ रहे थे। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए स्टॉक में यहाँ पर सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस, बिल्कुल यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस का गेम स्टॉक में चल रहा है और बिल्कुल स्टॉक में यहाँ मिला एक ब्रेकआउट। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया, रिटेस्ट करेगा और सीधा जाएगा ऊपर की ओर। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए तो ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट करके ऊपर की ओर जाने के लिए स्टॉक रेडी है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो पाँच सौ सोलह रुपये के लेवल है। ए गाइस ये जो लेवल है पाँच सौ सोलह रुपये के आसपास का लेवल है। पाँच सौ सोलह रुपये के लेवल के आसपास यहाँ पर स्टॉक रिटेस्ट कर सकता है। रिटेस्ट करके नीचे आएगा तो यहाँ पर मैं नेगेटिव बातें क्यों कर रहा हूँ, तो यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए क्योंकि कहीं ना कहीं स्टॉक में सिनारियो वैसे ही बन रहा है, इसके बारे में मैं तो पहले ही बता चुका हूँ इसकी साइडवेज चलेगा और बिल्कुल एक ब्रेकआउट के बाद आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। बिल्कुल स्टॉक ऊपर जा रहा है और यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ से स्टॉक में मैं बुलिश हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर कैंडल ऊपर की ओर क्लोज होती है तो बिल्कुल एक ऊपर की रैली आने वाली है। दस से बीस रुपये तक भी स्टॉक बढ़ सकता है गाइस, इतनी ताकत है wipro में। और मैं रिटेस्ट करना है इसलिए इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया था, फिर सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर फाइनली यहाँ पर एक डबल टॉप का सिनेरियो बना, ब्रेकडाउन हुआ, नीचे आएगा रिटेस्ट करके यहाँ पर ऐसा कुछ सिनेरियो बन सकता है। बट डिपेंड करता है, डिपेंड करता है, काफ़ी कुछ चीज़ें होती है गाइस जो डिपेंड करती है किसी भी लेवल पर। हो सकता है कि ये इस लेवल पर ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका हो, क्योंकि मैंने पहले बता दिया था ये अगर सपोर्ट लेवल बनता है तो यहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा, तो यहाँ से मैं तो पॉजिटिव के ऊपर की ओर जा सकता हूँ। और यही लेवल मैं यहाँ पर भी आपको बताने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी एक सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया तो हो सकता है यहाँ पर भी सपोर्ट लेके ऊपर जाए, तो बिल्कुल ऐसी चीज़ें यहाँ पर मुमकिन है। तो गाइस यहाँ पर wipro में मैं पॉजिटिव भी हूँ, बट यहाँ पर पाँच सौ सोलह रुपये के लेवल तक जाएगा। यहाँ पर, यहाँ पर देखा जाए, एक मिनट गाइस मैं लेवल की बात करूँ, छः सौ सोलह रुपये का लेवल है यहाँ पर, सॉरी छः सौ सोलह रुपये का लेवल यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। छः सौ सोलह के लेवल तक तो ही जाएगा ही जाएगा, क्योंकि मैं यहाँ तक तो पॉजिटिव हूँ। बट उसके बाद की अगर कहानी देखी जाए तो थोड़ा, थोड़ा आपको यहाँ पर अवेयर रहना पड़ सकता है, क्योंकि इस लेवल को ब्रेक करता है तो ही ऊपर जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा। सो गाइस यहाँ पर हमने बात कर ली और बिल्कुल यहाँ पर पाँच सौ तिहत्तर रुपये के प्राइस पे क्लोजिंग दी थी और क्या हुआ था, पाँच सौ इकसठ का स्टॉक ये आप देख सकते हो, पाँच सौ इकसठ पे ओपन हुआ, पाँच सौ अस्सी का ही लगा दिया, यानी मान लो उन्नीस रुपये तक का हाई है और लो कितना लगा पाँच सौ चौपन रुपये के आसपास का। तो बिल्कुल गाइस थ्री पॉइंट फोर्टीन लाख करोड़ का स्टॉक है, वो जो मार्केट कैप वाला स्टॉक है, तो बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव तो रहना ही पड़ेगा। सो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो गाइस, थैंक यू.